बास्कार दोस्तों आज हम environmental science का एक चप्टर देखेंगे ebs का और इसमें carbon cycle के बारे में पढ़ेंगे कहीं तरह की छक्र होते हैं जैसे कि hydrogen cycle होता है carbon cycle आए सब्सक्राबर कि पर सब्सक्राइं को dov수ता है या हम जवारे के प्रूंट गाथा को अगर सब्सक्राइए अगर शहां से चल completely matched आयरी है और यहां से यहें प le commissions फिर पूरे प्रोंट चैनल लो लेंगी कि एक साइकल है कि कहां से चल रहे हैं पहुंच तो वह साइकल होटा है अब आःे कार्बन साइकल के पहले हम सबको पता है कार्मन स्फेर में तीन तरह से पाये यह सब स्थेत की बिडिन ऑलने चयाता है तो नमल ने जाता है carbon dioxide के रूप में carbon dioxide गैस है उसमें carbon पाया जाता है तो इस तरह से कहा सकते हैं हमकी carbon gaseous form में carbon dioxide के रूप में होता है liquid state में अगर हम बात करें तो water में dissolve होता है carbon इसको हम बोलेंगे liquid carbon, लिक्विड स्टेट का carbon, वो लिक्विड स्टेट में भी carbon मौझूद होता है, इसमें solid state में जो fosils होते हैं, जिवाश्म होते हैं, और जो भी organic materials होते हैं, उसमें carbon का, कार्बन की मात्रा होती है चाहें अगर हम बात करें तो उसमें भी होती है जीवाश्मों में होती है सबसे पहले मैंने फ्लांट लिखा है एक बर मैं डाइग्राम को पढ़ देता हूं यहां पर सूरज बनाए गया है यहां पर पहले प्लांट की बार करें तो प्लांट अपना खाना बनाते हैं फोटो सिंथेसिस के माध्यम से प्रोसेस आफ मेकिन फूड बाई ग्रीन प्लांट इस नोन एस फोटो सिंथेसिस हरे बादों को खाना बनाने की प्रक्रिया होती है उसको हम बोलते हैं फोटो सिंथेसिस हिंदी में प्रकास संसलेशन में सूर यसे सनलाइट आती है और ग्रीन प्राइट्स अपना फूट बनाते हैं जैसे यहां पे फोटो सिंथेसिस का मैंने एक्वेशन लिखा है समी करण लिखा है carbon dioxide water और chlorophyll और sunlight के presence में सूरी का प्रकास होगा और chlorophyll होगी उसके presence में carbon dioxide और water का reaction होगा तो बनेगा C6H12O6 यहाँ पे मैंने balance करने के लिए लिखा है 6CO2 plus 12H2O gives C6H12O6 की carbohydrate है plus 6H2O plus 6O2 और sunlight और chlorophyll के presence में तो यहाँ हमने देखा कि carbon dioxide और water से बिल करके खाना बनाते हैं अपना carbohydrate के form में कार्बो हाइड्रेट के form में यहां से सूरत की रोष्णी से खाना बनने के बाद कार्बो हाइड्रेट के form में plants के पास इस्टोर हो गया अब यही plants को कौन खाएंगा human beings खाएंगे और animals खाएंगे हम खाएंगे जानवर खाएंगे तो यह जो plants में carbohydrate और sugar है प्लांट में जो कार्बो हाइड्रेट और sugar है यह transfer होगा अब हमारे अंदर human में सबसे पहले हमने देखा कि atmosphere से plants में आया carbon अब plants से यह आ रहा है human beings और animals में ठीक है एक प्रोसेस ही हो गया तो यह carbon एक साइट वापस से कहा जाएगा atmosphere में जाएगा वाईव अंडल में जाएगा तो इस तरह में देखा कि सूरज से आया यही कि वाईव अंडल से ही carbon आता है plant में plants से आता है human beings में और human beings से फिर atmosphere में अगला देखते है human beings यह animals जब यह मरेंगे तो यह dead plants प्लांट्स प्लांट्स मरें यहां से plants आ गए यहां प्लांट्स मरें और यहां आया तो human beings और animals के मरने के बाद से क्या होता है उसका decomposition होगा decomposition जब होगा तो decomposition होगा bacteria's के माध्यम से वहां पर कई प्रकार के bacteria's रहेंगे पंगस रहेगा और वो जब decompose होगा तो फिर से वह carbon वापस से atmosphere में ही जाएगा तो यही होता है हम चले कहां से थे atmosphere से हमने carbon लिया और फिर हमने उसी carbon को अलग अलग processes के बाद last में atmosphere में ही दे दिया यही तो cycle होता है अभी मैंने बता है तो यह हो गया carbon cycle पहला process की सूरच से प्रकाश और chlorophyll plants के पास है इनके शहायता से यह equation है photosynthesis का 6 co2 plus 12 h2o gips c6 h2o6 plus 6 h2o plus co2 sunlight और chlorophyll के presence तो यहां पर अब जब भी पौधे अपना खाना बनाते हैं एक बार रिवाइस कर लेते हैं एक मिनट में पौधे अपना खाना बनाते हैं तो पौधे के खाना जब बन जादा तो वह carbohydrate के फॉर्म में इस्टोर हो गया plants में अब उस plants को consume करेगा human beings या तो हम खाएंगे या ज जोर हो रहा है human beings में human beings और animals वापस से breathing करेंगे जब respiration होगा स्वसन प्रक्रिया होगी तो यह carbon release होगे फिर atmosphere में जाएगा carbon dioxide के form में carbon वापस atmosphere में चला गया यहां atmosphere से oxygen मिलता है human beings और animals को यह जो लाइन आ रहे है यह oxygen आ रहा है atmosphere से औक्सीजन प्लांट्स और animals के पास आता है bacteria उसको decompose करते हैं और वापस से यह decompose हो जाता है और उसके बाद से यहां से फिर कार्बन रिलीज होता है जो आदमी या फिर जानवर मर गया है जब डिकंपोज होगा तो कार्बन रिलीज होगी वह कार्बन वापस से देखिए आधमोस्पीर में चला जाता है इस प्रकार हमने देखा कि ए मूस्पीर से ही रीक मेंress किया है कहीं है और इसको ख३ kingdoms जाने और प्रॉसेस से क्यें से बाद हम दे रहे हैं इस इसे को में बोलते हैं कार्बन साइकल जिसमें की कार्बन इसको हिंदी में कार्बन चक्र बोलते हैं और यह देखिए हां लिका हुआ है कार्बन साइकल या फिर कार्बन चक्र तो आज हमने समझा कार्बन साइकल के बारे में अब हम आए कभी वीडियो जाओर पनाएंगे तो उसमें हम अने वेडिये सेर्गी कि अच्छे से पर इम बादो तर्णिवाइब